हे गाइस वेलकम बैक टो माई चैनल आप देख रहे हैं ये मेरा पेट रॉकी रॉक स्टार है इसे बहुत ज्यादा खुजली हो गई है तो मैंने सोचा क्यों ना मेरे को जो उपाए पता चला है खुजली को दूर करने का वो आप से शेयर करें कोई मैं डॉक्टर नहीं हूँ पर बहुत आच्छा उपाए मुझे मिला है जिससे इसकी खुजली बहुत जल्ट थीख हो गई है आप मेरे हाथों में नीम का तेल देख सकते हैं ये बहुत थी बेस्ट तेल है जो हमारे डॉक्स की अलरजी को बहुत जल्ट थीख कर देता है अब इसे उप्योग कैसे करना है वो भी मैं आपको बताती हूं हमने यह bottle market से लेकर आये और हमने इसका क्या करा थोड़ा सा इसका quantity हम इसे निकाल देते हैं ज्यादा नहीं लगाना है हमें स्टेल को हमें बहुत ही कम quantity में इसे लेरा है अब यह मैं आपको दिखाती हूं देखिए थोड़ा सा लेना है और जहां पे भी infected area है जहां पे भी खुजिली हो रखी है डॉग को आपको gloves पहन लेना है ताकि आराम से उस जगी को आप touch भी कर सके क्योंकि ऐसे आप hands से नहीं touch कर सकते उसको तो ये देखिए मेरे डॉग को यहां पे अलरजी हो रखी है हमने gloves पहन लिया है और अब हम अपना हाथ को उस घाव पे लगाएंगे जहां हमारे डॉगी को infection है देखिए ऐसे करके इंफेक्शन हो रखा है हमारे pet को वहाँ-बहाँ हम उसको oiling करेंगे नीम का बात बहुत अच्छा होता है नीम का तेल बहुत अच्छा होता है मैंने एक वीडियो भी शेयर किया है जिसमें नीम का बात करते हुए दिखाया है कि इंफेक्शन कैसे चुट कर सकते है आप नीम का बात भी कराईए और साथ में ये नीम का तेल भी लगाई है दोनों बहुत ही बेस्ट रेमेडी है क्योंकि नीम जो है न वो जड़ी ब्यूटियों का एक खजाना है जिसे सालो साल से इस्तमाल किया जा रहा है त्वचा से जुड़ा शायद ही कोई ऐसा रोग होगा जिसे नीम न ठीक कर सके यदि बात करें नीम की तेल की तो या त्वचा से मुहासे, खुजली, दाद, खाद, आधी को दूर करने में बेहत फाइदे मंद होता है इसके तेल में बिटामिन, E, अमीनो एसिट और फैटी एसिट पाए जाते है जो इसकिन के अंदर में जाकर अच्छे से पोशर देता है और या एक प्रकार का एंटी बैक्टिरियल, एंटी फंगल और एंटी इंफ्लेमिरी गुर से भरपूर है इसलिए ये तेल बहुत ही फाइदे मंद है हमारे पैट के लिए किसी भी टाइप की स्कीन अलर्जी हो रखी हुआ आप डॉक को आप इसे यूज़ कर सकते हैं और बहुत ही जल्द मुझे लगता नहीं है कि एक हपते के अंदर ही आप इसका रिजल्ट दिखेंगे क्योंकि मैंने खुद अपने पैट पे अजमाया है और उसे बहुत हर्ट तक फाइदा हुआ है और मैं एक वीडियो ऐसा भी शेयर करूँगी जिसपे मैं दिखाऊंगी कि जो इसका ये दाग है पूरी तरह जा चुका है और वहाँ पर बाल आ गया है यह देखें कितने अराम से लगाते हैं अगर आपका डॉग तो आप उसे चेन में बान दीजिए तो आप उसे बीच-बीच में प्यार भी करते रही है और फिर ओल लगा दीजिए क्योंकि यह क्या है ना यह चीछ ना घाओ पे चुबता नहीं उन्हें जलन नहीं देता है इसले वो अराम से लगवा लेते हैं बहुत ही सॉफ्ट होता है तो उन्हें ऐसे कोई दिक्कत होती नहीं है तो वो बहुत अराम से लगवाते हैं तो इस तरीके से आप मदद से अपने पैट को ओईलिंग कर सकते हैं और देखिए हमारे ये रॉकी रॉक स्टार ने बहुत अब इसका मसाज कर रहे हैं ताकि थोड़ी से खुश हो जाए इसने हमें अच्छे से लगाने दिया है और यह देखिए ऐसे आप दिन में एक बार कर सकते हैं एक हपते तक दिन में एक बार करिए बहुत फाइदा करेगा आया वीडियो आप तक पहुचा और आपको बहुत फ अध अच्छे को कि रोसफ प्रॉबग जाज से खुश करके लगाने वीडियो आपको र क्यूंचा वदेखि नही हमें पार कर दूचा है यहद्यों आ Vorsिड थास उर्वटण